नमस्कार मैं हूँ पूजा खास कारिक्रम हमारा योग के रंग 21 जून यानि मंगलवार को पूरी दुनिया योग के रंगों में रंगी हुई नजर आई हजारों साल से भारती जीवन शैली का हिस्सा रहे योग को न सिर्फ पूरी दुनिया में अपनाया गया बलकि योग दिवस के लिए जो उचसाह भारत में देखने को मिला उससे जादा उचसाहित अमेरिका जापान चीन और पाकिस्तान समेथ उन देशों के लोग भी दिखे जिनोंने पिछले एक साल में योग को अपनी जीवन शैली का हिस्सा बनाया हजारों साल से भारती जीवन शैली का हिस्सा रहे योग अब ग्लोबल हो गया है योग को धर्म से जोड़ कर देखने वाले देशों ने भी दूसरे विश्व योग दिवस पर उसके महत्व को करन के साथ ही पूरी दुनिया में योग के रंगों में रंगी नजर आई आई आपको दिखाते हैं ये योग के रंग 21 जून को दुनिया ने अपना दूसरा विश्व योग दिवस मनाया सिड्नी का ओपेरा हाउस जो हो या फिर कश्मीर की वादिया हर जगा लोगों ने योग किया पी एम मोधी ने जहां चंडीगर में योग मोधी मंत्र दिया तो वहीं मोधी कैबिनेट के 57 मंत्रियों ने देश के अलग-अलग शहरों में योग किया वहीं बॉलिवुड स्टार्स ने भी अलग-अलग शहरों में योग किया विपाशा बसुने बैंगलूरू में तो सोफिया हयात ने मुंबई में योगा किया मंगलवार को दुनिया एक बार फिर से योग के रंगों में रंग गई मौका था दूसरे विश्व योग दिवसका साल के सबसे बड़े दिन ने जैसे ही सूरे की किर्णों के साथ दस तक दी वैसे ही पूरी दुनिया योग के आसन पर बैठी नजर आई योग को विश्व में पहचान दिलाने में एहम भूमिका निभाने वाले प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने चंडिगर के कैपिटल कॉम्प्लेक्स में 32,000 लोगों के साथ योग किया पी-म मोदी ने अपने योग घुरू डॉक्टर नागेंद्र और गायत्री परिवार के मुखिया प्रणफ पांडिया के साथ योग किया इस जौरान पी-म ने एक बार फिर भारत की इस अनमोल धरोहर का गुणगान दुनिया के सामने किया और लोगों से योग को अपनी जीवन शैली का हिस्सा बनाने के लिए कहा 21 जून इसलिए पसंद की गई कि एक प्रकार से विश्व के बहुत बड़े हिस्से में आज का दिवस सबसे लंबा दिवस होता है और एक प्रकार से सूरिय से निकट नाते का ये परव होता है और उसे ध्यान में रखते हुए 21 जून को आंतराश्टिय योगा दिवस के रूप में पसंद किया गए पूरे विश्व का समर्थन मिला विक्सित देश हो विकासबान देश हो समाज के हर तपके का समर्थन मिला योग क्या मिलेगा इसके लिए नहीं है योग मैं क्या छोड़ पाऊंगा मैं क्या दे पाऊंगा मैं किनकीज चीजों से मुक्त हो पाऊंगा ये मुक्ति का मार्ग है पाने का मार्ग नहीं है सभी संप्रदाय, धर्म, भक्ति, पुजापाट वो इस बात पर बल देते हैं कि मृत्यू के बाद इह लोग से निकल करके जब परलोग में जाएंगे तो आपको क्या प्राप्त होगा आप अगर इस प्रकार से पुजा पत्दी करेंगे इश्वर की साधना अराधना करेंगे तो आपको परलोग में ये मिलेगा योग परलोग के लिए नहीं है मृत्यू के बाद क्या मिलेगा इसका रास्ता योग नहीं दिखाता है और इसलिए ये धार्मिक कर्मकान नहीं है योग इह लोग में तुम्हें एक मन को शांती कैसे मिलेगी सरीर को स्वस्तता कैसे मिलेगी समाज में एक सुत्रता कैसी बने रहेगी उसकी ताकत देता है ये परलोग का विज्ञान नहीं है इही इहे लोग का विज्ञान है इसी जिनम में क्या मिलेगा उसी का विज्ञान है योगे के द्वारा होता है जिसे से मन की स्थिर्था की ट्रेनिंग हो और सरीर को गतिसिल्था की ट्रेनिंग मिले और अगर ये बैलेंस हो जाता है तो जीमन में इश्वर दफ्ट जो ये वे हमारा शरीर है वो हमारे सभी संकल्पों की पूर्ती के लिए उत्तम माध्धम बन सकता है और इस अर्थ में योग आस्तिक के लिए भी है योग नास्तिक के लिए भी है जीरो बजेट से दुनिया में कहीं पर भी हेल्थ इंशावंट नहीं होता है लेकिन योग ऐसा है जो जीरो बजेट से हेल्थ एश्वरंस देता है हारत सरकार की तरफ से मैं आज दो एवार्ड गोशित करने जा रहा है अगले वर्ष जब 21 जून को आंतर रास्ति योग निवस मनाए जाएगा तब भारत की तरफ से यह दो एवार्ड के लिए चैन होगा उनको एवार्ड उसी समाहरों में दिया जाएगा एक आंतर रास्तियस करपर योग के लिए उत्तम काम हो रहा हो उनके लिए एवार्ड दूसरा भारत में हिंदुस्तान के भी तर योग के लिए जो उत्तम काम होता होगा उनके लिए एवार्ड एक आंतर रास्तियस योग एवार्ड एक रास्तियस योग एवार्ड प्यक्ति, संस्ता हर कोई इसमें जूड़ सकते हैं उसकी जो एक्सपर्ट कमिटी होगी वो उसके नियम बनाएगी उसके तौर तरीके बनाएगी जूरी ताय करेगी लेकिन विश्वभर में जिस प्रकार से अनेक अनेक ग्लोबल एवर्ड की बहवाई होती है याद होती है उसका महात्वय माना जाता है हिंदुस्तान चाहता है कि भारत विश्वर के लोग जो योग से जुड़े उनको संबानित करें और ये परंपर हम आगे बढ़ाए दीरे दीरे इसको राज्य ओडिस्ट्रिक तर्कों इलिए हम ले जा सकते हैं तो उस दीशा में हम काम करनेक लिए प्रयास कर रहा मोधी कैबिनेट के 57 मंत्रियों ने देश फर के अलग-अलग शहरों में योग डे के प्रोग्राम में हिस्सा लिया दस मंत्रियों ने यूपी के अलग-अलग शहरों में योग किया राजनाथ सिंग ने लखनओ के कारक्रम में हिस्सा लिया प्रोग्राम जब शिरू हुआ उस समय वहां बारिश हो रही थी राजनात ने बारिश के बीच में ही योग किया स्मृती इरानी ने भोपाल के लाल परेट ग्राउन में योग किया इस मौके पर उन्होंने योग के कई स्टेप्स करके बताए विश्व योग दिवस पर हर कोई योग के रंगों में रंगा हुआ नजर आया चाहे आम आदमी हो या इंडियन आर्मी के जवान नौस एनिकों ने विमान वाहक पोद आई एनस विराट पर किया योग वही कश्मीर की वादियों में मुसलिम महिलाओ ने बुरके में योग कर योग के नाम पर राजनीती करने वालों को भी कड़ा ज़वाब दिया वही शारिरिक रूप से अक्षम लोगों का इस शारिरिक कला के प्रदर्शन को खुशी-खुशी करते नजारा देखते ही बनता है फरीदाबाद में बाबा रामदेव समेन 408 लोगों ने एक साथ शीर्शासन कर वर्ल्ड रिकॉर्ड बना दिया वही राजकोर्ट में 1600 प्रेगनेंट महिलाओं ने योग करके नए वर्ल्ड रिकॉर्ड की दावेदारी पेश कर दी इससे पहले 1913 प्रेगनेंट महिलाओं के योग करने का रिकॉर्ड चीन के नाम था योग के रंगों में रंगे बॉलिवुड सेलेप्स में भी चम कर आसन लगाए मुंबई में बीजेपी नेता शाइना एंसी ने एक्टर डिरेक्टर अरबास खान और तारा शर्मा के साथ योग किया एक्टरिस बिपाशा बसू बैंगलूरू में योगा करती नजर आई इस प्रोग्राम में केंद्रे मंत्री सदानन्द गोडा, सी एम, सिद्धिरमया, बीजेपी नेता अनन्द कुमार भी मौजूद थे वहीं पूनम पांडे और सोफिया हयात मुंबई में योगासन करती नजर आई रोग भगाई योग इसकी एहमियत आज पूरी दुनिया समझ रही है और इसे अपने जीवन में शामिल भी कर रहे है योग को धर्म से जोड़कर राजनीती करने वाले लोगों को भी ये बात अब समझ में आने लगी है कि योग किसी धर्म से नहीं बलकि अच्छे स्वास्त के लिए अमरत मंत्र है कभी-कभी इसके विरोध में खड़े होने वाले देशों ने भी इसे अपनाना शिरू कर दिया है जिसकी बानगी दूसरे विश्वयोग दिवस में देखते ही वनती है Bureau Report A2Z News आप देख रहे हैं विश्वयोग दिवस पर हमारा खास कारक्रम योग के रंग पियम मोदी का योग के लिए प्रेम जग जाहिर है और जिस उत्सहा के साथ पियम मोदी चंडी गण में योग करते दिखे उसे मौजूद वहाँ लोगों में भी प्रेना उनको मिली पियम मोदी की उजा से लोग काफी प्रभावित हैं और पियम मोदी ने जीवन शैली में योग के मात्रों को भी बताया पियम इस दोरान जहां योग इंस्ट्रक्टर की तरह घूमते नज़र आए बही लोगों को दस योग मंत्र भी उन्होंने दिये आई आई आपको दिखातें ग्राफिक्स के जरीए क्या कुछ उन्होंने कहा मोदी ने योग के दस मंत्र दिये है का ये महस क्रिया नहीं बलकि शरील को स्वस्त रखने का एक तरीका है अपनी जिन्दगी में मोबाइल की तरह योग को भी शामिल करने लिना चाहिए इससे हम डाविटी जैसे बिमारियों को मात भी दे सकते हैं योग पाने का नहीं बलकि मुक्ति का मार्ग है ये परलोग का विग्यान नहीं बलकि इस लोग का विग्यान है ये आस्तिक और नास्तिक दोनों के लिए है ये गरीब के लिए भी है ये अमीर के लिए भी है ये एक तरह का जीवन भीमा है जो जीरो बजट पर होता है इसे जीवन से जोड़ के रखना बहुत जरूरी है इसे करके आप खुश रह सकते हैं तो मोधी ने ये मंत्र दिये है दस मंत्रे की योग को अगर आप अपनाते हैं तो उससे क्या होगा योग दिवस पर देश में जगा जगा योग कैम्प लगाए गए योग के लिए लोगों का उटसा भी देखते ही बन रहा था पटना राची भोपाल और लखनाओ समेथ सभी राज्जों की राज़धानियों में इस मौके पर कई कारक्रमा आज़ित किये गए मैं पीम मोदी के 57 मंत्रियों ने भी अलग अलग योग किया बोपाल में HRडी मिनिस्टर स्मृती इरानी ने योगा किया तो पटना मेरा विशन कर प्रसाद ने ग्री मंत्री राजनाच सिंग ने लखनाओ में योग किया तो केंद्रे मंत्री मुखतार अब्बास नकवी और मेरच के MP राजिंद्र अगरवार ने मेरच में योग किया वही हर्याना के परिदबाद में जहां सूरज की किरन फूटने के साथ ही योग गुरु बाबा रामदेव की अगवाई में एक साथ एक लाख लोगों ने योग किया इस मौके पर BJP अध्यक्ष अमिच शाह भी मौजूद रहे उदर नई दिल्ली में राशपती भवन में भी योग दिवस मनाया गया स्री बाबा रामदेव जी का बहुत सारे योगदान है मगर सबसे बड़ा अगर कोई योगदान है तिनों ने योग के माध्यम से पूरे समाज को निरोगी और निरामय बनाने का एक अब्यान छेड़ कर योग को लोगप्रिय बनाने का काम किया पूरे देश में सूरज की पहली के इनके साथ ही योग के लिए आसन बिचना शुरू हो गए थे कश्मीर से लेकर कन्या कुमारी तक लोग योग करते नजर आए वही देश की कई मुख्य मंत्रियों ने भी अपने अपने राजे में लोगों के साथ योग किया राजस्थान में मुख्य प्रोग्राम जैपूर के सवाईमान सिंग स्टेडियम में हुआ इसमे केंदर की ओर से उमा भारती ने हिस्सा लिया कारत्र में सीम वसुंदरा राजे और उनकी कैबिनेट की कई मंत्री भी हिस्सा लेने पहुंच योग के इस कारत्र में वही मध्य प्रदेश के सीम शिवराज सिंग चौहान इस समय चीन के दौरे पर हैं उन्होंने वहीं चीन के लोगों के साथ योगा किया उधर 36 गड़ के C.E.M. रमन सिंग ने भी जनता के बीच आसन बिचा कर योग किया उतराखंड के C.E.M. हरी श्रावत देरादून के पवेलिन मैदान में जनता और कैबिनेट मंत्रियों के साथ योग करते नजर आए तो उधर दक्षिन भारत में आंधर प्रदेश के मुख्य मंत्री चंद्रबावू नाइडू और केंद्र रेल मंत्री सुरेश प्रभू ने भी विजयवाडा में आजरत योग शिवर में हिस्सा लिया अंतराश्ची योग दिवस में दिल्ली के कनौट प्लेस में भी योग का आयोजन किया गया जिसमें उपरा जपाल नजीब जंक के साथ पेंक या नाइडू और सांसन मिनाक्षी लेखी भी मौजूद थे योगा दिवस पर क्या कहना है मिनाक्षी लेखी गाये सुनते हैं हर साल हम नया रेकॉर्ड बनाएंगे और पूरा भारत वर्ष एक दिन योग करेगा और जब पूरा भारत वर्ष करेगा तो कहीं ना कहीं जो स्वास्ते संबंदित लोगों की तकलीफें हैं वो भी ठीक होंगी और बड़ी आसान असान क्रियाएं हैं और उसमें आप बहु अपने सास पर अपने ध्यान पर और अपनी मनेस्थिती पर अगर किसी का कंट्रोल हो तो जो भी चाहे वो अचीव किया जा सकते हैं अब ब्यक्ति की जो पर्मटता है उसका ध्यान है और बाहिये सुन्दर्ता की तरफ नहीं बलकि इंटर्नल स्ट्रेंथ और ब्यूटी की तरफ हमारा जो सभ्यता संस्कृति है वो दिखाती है और मैं सबको उधारण मात्र के रूप में अश्टा वक्र का उधारण जरूर याद दिलाना चाहती हूँ अब दुनिया भर की वो तस्वीर आपको दिखाते हैं जो ये साफ कर देती है कि कैसे दुनिया ने योग को अपना एहम हिस्सा बनाया है पाकिस्तान में बड़ उच्सा के साथ दूसरा अंतराश्टी योग दिवस मनाया गया मलेजिया में भी लोगों ने योग किया अस्ट्रेलिया के हारपर ब्रिज पर भी लोग योग करते नजर आए वहीं न्यू यू यॉक में भी सोमवार को हजारों लोगों ने टाइम स् आजर आए और उस बोल्टिन में इतना ही मुझे दीजे इजासत नमस्कार झाल